तो आज की जो रेसिपी है वो Chinese recipe है। तो सबसे पहले मैं बनाऊंगी chawmin. उसके लिए मैंने पानी उबलने के लिए रखा था, उसमें थोड़ा सा नमक ऐड किया था, थोड़ा सा तेल ऐड किया था और एक पैकेट chawmin ऐड कर दिया था। दो से तीन मिनट उबलने के बाद इसे चेक कर लेंगे तो ये अच्छे से पक जाएगा। फिर इसे एक छन्नी में ट्रांसफ़र करेंगे और ठंडे पानी से इसे धो लेंगे और एक चम्मच तेल ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि ये चिपके ना। और इसके साथ मैं बनाऊँगी paneer chilli, जिसके लिए मैंने ढाई सौ ग्राम पनीर लिया है। उसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, एक चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे और थोड़ा सा सोया सॉस डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये पनीर को फ्राई करके बनाऊंगी मैं। आप चाहें तो नॉर्मल प्लेन पनीर से भी बना सकते हैं, लेकिन जब आप ऐसे बनाएंगे तो जो बाहर वाले paneer chilli होते हैं थोड़े क्रिस्पी वाले, वैसे बन के तैयार होते हैं ये। और यहाँ पे मैंने कुछ सब्जियाँ काट के रखी हैं, इसमें और भी सब्जियाँ पड़ती हैं जैसे कि गाजर, कैबेज chawmin में। तो लेकिन आप ऐसे भी बनाएंगे सिर्फ शिमला मिर्च और प्याज डाल के तो भी बहुत अच्छा बनेगा। पनीर फ्राई हो गया है और chawmin बनाऊंगी मैं। उसके लिए एक पैन में, लोहे का पैन है ये, उसमें कटे हुए प्याज और शिमला मिर्च ऐड कर देंगे। फिर कटा हुआ लहसुन और अदरक ऐड कर देंगे और सारी चीज़ों को हाई फ्लेम पे एक से दो मिनट तक पकाना है। सब्जियों को बहुत ओवर कुक नहीं करना है। फिर यहाँ पे एक छोटा सा बाउल लिया है मैंने, उसमें एक चम्मच विनेगर, एक चम्मच सोया सॉस और टेस्ट के according red chilli sauce add किया है। आप चाहें तो ग्रीन चिली सॉस भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा टोमेटो सॉस ऐड किया है और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर यहाँ पे सब्जियाँ अच्छे से भुन चुकी थी जो, तो जो chawmin बॉयल करके रखा था वो ऐड कर देंगे और ये सॉस का सिरप ऐड कर देंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें कहीं भी नमक ऐड नहीं किया है मैंने, क्योंकि मैं chawmin का ये मसाला यूज़ कर रही हूँ जो बाहर मिलता है चिंग्स का, तो इसके साथ आपको ऊपर से नमक ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। और ये मसाला डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस मसाले से बहुत अच्छा टेस्ट आता है और कलर भी आ जाता है। और ये chawmin बन के रेडी है। फिर मैं बनाऊँगी paneer chilli. उसके लिए एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल ऐड किया है, कटा हुआ लहसुन और अदरक ऐड किया है और ये कटा हुआ शिमला मिर्च और प्याज ऐड किया है। किसी भी चीज़ को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, हाई फ्लेम पे एक से दो मिनट पकने के बाद इसमें सॉस ऐड कर देंगे, सोया सॉस, चिली सॉस और थोड़ा सा टोमेटो सॉस, और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे आपस में। फिर यहाँ पे ये एक चम्मच कॉर्नफ्लोर को पानी में घोल के रखा था मैंने, वो ऐड कर देंगे। मैं बना रही हूँ थोड़ी ग्रेवी वाली paneer chilli. अगर आप ड्राई बना रहे हैं तो आप थोड़ा कम पानी ऐड करें और ग्रेवी वाले पानी के लिए इतना पानी ठीक है। तो जब पानी ऐड कर देंगे, पानी अच्छे से उबल जाए तो जो पनीर फ्राई करके रखा था वो ऐड कर देंगे और एक से दो मिनट तक ग्रेवी के साथ पनीर को अच्छे से पक जाने देंगे। जब एक से दो मिनट हो जाए तो ये हमारा paneer chilli बन के रेडी हो जाएगा। इस पर ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा सा हरा प्याज, अगर आपके पास है तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, आप स्किप भी कर सकते हैं। और उसके बाद ये हमारा paneer chilli बन के रेडी है और chawmin भी बन के रेडी है। तो इसकी प्लेटिंग कर लूँगी मैं। और अगर आपको ये कॉम्बिनेशन अच्छा लगे, पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड मुझे कमेंट करके बताइए कि आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिए, ये कॉम्बिनेशन ट्राई करिए। And thank you so much for watching my videos. Thank you.